Hello everyone, welcome back to my channel. आज की हमारी रेसिपी है भिंडी, जो बिल्कुल ही Simple Bhindi है और वो मेरे स्टाइल की भिंडी है। मैं हमेशा ऐसी ही भिंडी बनाती हूँ, तो आप लोग मेरे स्टाइल की भिंडी की वीडियो ज़रूर देखिए। तो चलिए भिंडी बनाना शुरू करते हैं। मेरे स्टाइल की भिंडी बनाने के लिए सबसे पहले हम ऑयल गरम कर लेंगे। यहाँ मैं सरसों का ऑयल ले रही हूँ और यहाँ पर मैं सरसों का इसलिए ले रही हूँ क्योंकि भिंडी सरसों के तेल में ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्लाइस्ड अनियन करके रखी हुई है, तो उसे मैं डाल दूँगी ऑयल में और उसे हम थोड़ा सा गोल्डन करेंगे। ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा गोल्डन या काला नहीं कर देना है, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। बस हल्की सी गोल्डन करनी है हमें अनियंस अपनी। अनियंस के गोल्डन होते ही हम इसमें डाल देंगे अपनी ग्रीन चिली, वो भी मैंने चॉप करके रखी है। और उसके बाद इसे देंगे एक नाइस मिक्स। इसे भी एक से दो मिनट पकाएंगे जिससे कि हमारी जो मिर्ची है उसमें से अच्छे से फ्राई हो जाए वो, क्योंकि फ्राई की हुई मिर्ची का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ देखिए ये फ्राई हो गई है। अब हम इसमें कुछ अपने मसाले डालेंगे। सबसे पहले इसमें जाएगा वन टीस्पून धनिया पाउडर और धनिया पाउडर के बाद इसमें जाएगा हमारा हल्दी पाउडर, वो मैंने हाफ़ टी स्पून लिया है। हल्दी के बाद इसमें जाएगा नमक एज़ पर टेस्ट। मैंने इसमें वन टीस्पून नमक डाला है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस मसाले को भूनेंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने लाल मिर्च तो डाली ही नहीं। मैं इसमें लाल मिर्च नहीं डालने वाली हूँ, ये हरी मिर्च की भिंडी बनेगी और इसका टेस्ट बहुत ही डिफरेंट होगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर ज़्यादा हरी मिर्च ली है। तो यहाँ देखिए हमारा मसाला भुन गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है और अब हम इसमें डाल देंगे अपनी भिंडी। तो भिंडी डाल लेने के बाद भी हमें इसे कुछ देर पकाना है। भिंडी बनाते वक्त आप ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि भिंडी में कभी भी पानी नहीं डालें। और दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी है कि भिंडी को कभी भी ढककर नहीं बनाते हैं। और तीसरी बात, भिंडी को बहुत ज़्यादा चलाते नहीं हैं। तो आप मेरे ये तीनों बात ध्यान रखकर भिंडी बनाइए, बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ भिंडी को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और अब मैंने चॉप किए हुए टमाटो इसमें डाल दिए हैं। अब जो हमने टमाटो डाले हैं, टमाटो के जूस से ही ये हमारा जो भिंडी है वो गल जाएगी। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है, वो इसलिए ताकि जो टमाटर है वो अपना पानी रिलीज़ कर दें और हमारी भिंडी अच्छे से पक जाए और हमारे टमाटो भी अच्छे से मैश हो जाए। तो यहाँ देखिए अभी से हम पका रहे हैं खुला रख के, जब तक कि हमारी भिंडी अच्छे से पक नहीं जाती, पूरी तरीके से गल जाती है। तो ये हमारी भिंडी बहुत अच्छे से गल चुकी है, टमाटो हमारे मैश हो चुके हैं और भिंडी में बिल्कुल भी टमाटो का जूस या किसी भी तरह का पानी नहीं बचा है। तो दोस्तों हमारी भिंडी तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसान तरीके से रेडी हो गई हैं और सर्विंग के लिए भी बिल्कुल रेडी हैं। तो आप इसे चपाती, राइस या पराठे के साथ सर्व करिए और इसमें नींबू डालना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो दोस्तों आपको मेरी ये भिंडी की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट्स करिए, लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलिए।
ये दोनों वीडियो देखिए, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं आपसे फिर मिलूँगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you for watching.